पार्ठ चार वर्ण वर्ण माला का ज्यान Knowledge of Letter and Alphabet हम बहुत सी ध्वनिया सुनते हैं जैसे सीटी की ध्वनी ताली की ध्वनी बाजे की ध्वनी स्कूल के घंटे की ध्वनी बस की ध्वनी मुख से निकलने वाली ध्वनिया बाबा मुख से निकलने वाली ये ध्वनिया ही वर्ण या अक्षर कहलाती है वर्ण या अक्षर के और छोटे टुकड़े नहीं हो सकते है वर्ण या अक्षर के दू रूप है स्वर व्यंजन हिंदी भाशा में 11 स्वर है हिंदी भाशा में 33 गेंजन है क, ख, ग, घ, अड, च, छ, ज, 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 य, य, त, ठ, ड, ध, ध, र, र, त, द, ध, ध, न, प, भ, ब, भ, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह हमने सीखा मुह से निकलने वाली ध्वनी वर्ण कहलाती है वर्ण के दो रूप है स्वर और व्यंजन